नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel exam king पर। बहुत बहुत स्वागत है। डियर स्टूडेंट्स, आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ साइंस के टॉप हंड्रेड क्वेश्चन जो बार बार आपसे एग्जाम में पूछे जा रहे हैं। तो डियर स्टूडेंट्स, अगर आपको वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ इसको लाइक और शेयर जरूर कीजिएगा। डियर स्टूडेंट्स, प्रत्येक क्वेश्चन का आंसर देने के लिए आपको पाँच सेकंड का समय दिया जाएगा, उसके बाद आपको क्वेश्चन का आंसर बता दिया जाएगा। और प्यारे बच्चों, सभी से रिक्वेस्ट है कि अपने प्रत्येक क्वेश्चन का आंसर कमेंट बॉक्स में जरूर दीजिएगा ताकि आपके जो भी डाउट है वो साथ साथ क्लियर होते चले। तो चलिए डियर स्टूडेंट्स, स्टार्ट करते हैं आज की वीडियो और जुड़ते हैं अपने फर्स्ट क्वेश्चन के साथ। देखिए, आज का आपका फर्स्ट क्वेश्चन है, कार्य का मात्रक है। आपने बताना है, वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, सभी बच्चे अपना आंसर जरूर लगाइएगा। कार्य का मात्रक क्या है? तो राइट आंसर होगा ऑप्शन ए जूल। यहाँ पर आपका क्या होगा? राइट आंसर होगा, कार्य का मात्रक जूल है। सेकंड देखिएगा, प्रकाश वर्ष की इकाई क्या है? प्रकाश वर्ष की इकाई बताइएगा क्या है? राइट आंसर होगा ऑप्शन ए दूरी की। प्रकाश वर्ष की इकाई दूरी है, तो ऑप्शन ए होगा आपका राइट आंसर। चलिए नेक्स्ट है थर्ड देखिएगा, एम्पियर मात्रक है। जो एम्पियर है वो किसका मात्रक है? राइट आंसर होगा ऑप्शन सी विद्युत धारा का। एम्पियर विद्युत धारा का मात्रक है, सी रहेगा आपका राइट आंसर। नेक्स्ट है डियर स्टूडेंट्स, निम्नलिखित में से समय का मात्रक नहीं है। निम्नलिखित में से समय का मात्रक नहीं है, ऑप्शन सी प्रकाश वर्ष यहाँ पर आपका राइट आंसर रहेगा। नेक्स्ट है, पारसेक इकाई है। जो पारसेक है वो किसकी इकाई है? राइट आंसर रहेगा ऑप्शन ए दूरी की, तो ए होगा आपका राइट आंसर। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से कौन सा एक सुमेलित नहीं है? तो राइट आंसर होगा स्टूडेंट्स ऑप्शन डी सेल्सियस उष्मा की इकाई, डी रहेगा आपका राइट आंसर। नेक्स्ट है डियर स्टूडेंट्स, ल्यूमेन किसका मात्रक है? आपने कमेंट करके आंसर देना है, ल्यूमेन किसका मात्रक है? तो राइट आंसर रहेगा ऑप्शन बी ज्योति फ्लक्स का, तो बी रहेगा आपका राइट आंसर। नेक्स्ट है डियर स्टूडेंट्स, पास्कल इकाई है, किसकी इकाई है पास्कल? राइट आंसर होगा ऑप्शन बी दाब की। जो पास्कल है वो किसकी इकाई है? दाब की है, बी रहेगा आपका राइट आंसर। नेक्स्ट है डियर स्टूडेंट्स, कैंडला मात्रक है, किसका मात्रक है कैंडला? राइट आंसर होगा आपका ऑप्शन डी ज्योति तीव्रता, ऑप्शन डी रहेगा आपका राइट आंसर। नेक्स्ट है डियर स्टूडेंट्स, यंग प्रत्यस्थता गुणांक का एसआई मात्रक क्या है?
तो डियर स्टूडेंट्स राइट आंसर होगा option C, newton by metre power two, option C रहेगा आपका राइट आंसर। इलेवन देखिएगा डियर स्टूडेंट्स, निम्नलिखित युग्मों में से किन भौतिक राशियों के समान विमीय सूत्र नहीं है? तो राइट आंसर होगा ऑप्शन ए, बल एवं दाब, ए रहेगा आपका राइट आंसर। ट्वेल्व देखिएगा, अदिश राशि है। क्वेश्चन आपका अदिश राशि है, तो राइट आंसर होगा ए, ऊर्जा। निम्नलिखित में से ऊर्जा अदिश राशि है, तो ए होगा आपका राइट आंसर। थर्टीन देखिएगा, निम्नलिखित में सदिश राशि है। निम्नलिखित में सदिश राशि कौन सी है? तो ए वेग, निम्नलिखित में वेग सदिश राशि है, तो ए रहेगा आपका राइट आंसर। फोर्टीन देखिएगा, पदार्थ के संवेग और वेग के अनुपात से कौन सी भौतिक राशि प्राप्त की जाती है? राइट आंसर होगा ऑप्शन सी, द्रव्यमान, सी रहेगा आपका राइट आंसर। नेक्स्ट है फिफ्टीन, शून्य में स्वतंत्र रूप से गिरने वाली वस्तुओं की या के, राइट आंसर होगा ऑप्शन सी, समान त्वरण होता है, सी रहेगा आपका राइट आंसर। सिक्सटीन देखिएगा, सिक्सटीन है डियर स्टूडेंट्स, किसी भी स्थिर या गतिशील वस्तु की स्थिति और दिशा में तब तक कोई परिवर्तन नहीं होता जब तक उस पर कोई बाह्य बल सक्रिय न हो, यह है। तो यह है राइट आंसर होगा ऑप्शन ए, न्यूटन का गति विषयक प्रथम नियम है, तो ए होगा आपका राइट आंसर। चलिए सेवनटीन देखिएगा, राकेट डैश डैश के सिद्धांत पर कार्य करता है। जो राकेट है वो किसके सिद्धांत पर कार्य करता है डियर स्टूडेंट्स? ऑप्शन डी, संवेग संरक्षण, ऑप्शन डी रहेगा आपका राइट आंसर। एटीन है प्यारे बच्चों, अश्व यदि एकाएक चलना प्रारंभ कर दे तो अश्वारोही के गिरने की आशंका का कारण हमने यहाँ पर बताना है, तो राइट आंसर होगा ऑप्शन सी, विश्राम जड़त्व, सी रहेगा आपका राइट आंसर। नाइनटीन देखेगा, चलती हुई बस अचानक ब्रेक लगाती है तो उसमें बैठे हुए यात्री आगे की दिशा में गिरते हैं, इसको किसके द्वारा समझाया जा सकता है? तो ऑप्शन बी, न्यूटन के पहले नियम के द्वारा समझाया जा सकता है, तो बी रहेगा आपका राइट आंसर। नेक्स्ट है डियर स्टूडेंट्स, बल किसका गुणनफल है? जो बल है वो किसका गुणनफल है? तो बी, द्रव्यमान और त्वरण का, तो बी रहेगा आपका राइट आंसर। नेक्स्ट है ट्वेंटी वन, शरीर का वजन, राइट आंसर होगा बी, ध्रुव पर अधिकतम होता है। जो शरीर का वजन होता है डियर स्टूडेंट्स वो ध्रुव पर अधिकतम होता है, बी रहेगा आपका राइट आंसर। ट्वेंटी टू देखिएगा, एक अंतरिक्ष यात्री पृथ्वी तल की तुलना में चंद्र तल पर अधिक ऊंची छलांग लगा सकता है, इसका क्या कारण है, क्या रीजन है? राइट आंसर होगा ऑप्शन सी, चंद्र तल पर गुरुत्वाकर्षण बल पृथ्वी तल की तुलना में अत्यल्प है, तो सी रहेगा आपका राइट आंसर। 23 है, एक किलोग्राम राशि का वजन है, एक किलोग्राम राशि का वजन क्या है? राइट आंसर होगा dear students option C 9.8 and option C रहेगा आपका राइट आंसर। 24 देखिएगा, जड़त्व आघूर्ण व कोणीय त्वरण का गुणनफल होता है। जड़त्व आघूर्ण व कोणीय त्वरण का गुणनफल होता है, तो राइट आंसर रहेगा यहाँ पर आपका ऑप्शन डी, कोणीय संवेग, ऑप्शन डी रहेगा आपका राइट आंसर। 25 देखेगा, जल के आयतन में क्या परिवर्तन होगा यदि तापमान 9 डिग्री सेंटीग्रेड से गिराकर 3 डिग्री सेंटीग्रेड कर दिया जाता है, तो राइट आंसर होगा आपका ऑप्शन सी, आयतन पहले घटेगा और बाद में बढ़ेगा, तो सी रहेगा आपका राइट आंसर। नेक्स्ट है 26, एक बीकर में पानी पर बर्फ तैर रही है, जब बर्फ पूर्णतः पिघल जाएगी तो बीकर में पानी का तल क्या होगा? बढ़ेगा, घटेगा, उतना ही रहेगा या पहले बढ़ेगा या बाद में घटेगा? तो क्या होगा यहाँ पर आपका राइट आंसर सी, उतना ही रहेगा डियर स्टूडेंट्स, तो सी रहेगा आपका राइट आंसर। 27 देखेगा, जब किसी बोतल में पानी भरा जाता है, जब किसी बोतल में पानी भरा जाता है उसे और उसे जमने दिया जाता है तो बोतल टूट जाती है, इसका क्या रीजन है, इसका क्या परिणाम है? तो राइट आंसर होगा ऑप्शन ए, पानी क्या होता है, जमने पर फैलता है, पानी जमने पर फैलता है, इसलिए जो बोतल है वो टूट जाती है, तो ए रहेगा आपका राइट आंसर। नेक्स्ट है 28, सड़क पर चलने की अपेक्षा बर्फ पर चलना कठिन है, इसका क्या कारण है? राइट आंसर होगा ऑप्शन डी, बर्फ में सड़क की अपेक्षा घर्षण कम होता है, तो डी रहेगा आपका राइट आंसर। 29 देखेगा, एक नदी में चलता हुआ जहाज समुद्र में आता है तब जहाज क्या होता है जहाज के साथ? तो राइट आंसर होगा ऑप्शन बी, थोड़ा ऊपर आएगा, तो बी होगा आपका राइट आंसर। चलिए नेक्स्ट देखिएगा 30, लोहे की किल पानी में क्यों तैरती है जबकि यह, सॉरी, लोहे की कील पारे में क्यों तैरती है जबकि पानी में डूब जाती है? लोहे की जो कील होती है वह पारे में क्यों तैरती है जबकि यह पानी में डूब जाती है? तो राइट आंसर होगा ऑप्शन सी, लोहे का घनत्व पानी से अधिक है तथा पारे से कम है, तो सी रहेगा आपका राइट आंसर। नेक्स्ट है 31, पानी का घनत्व अधिकतम होता है, कहां पर होता है पानी का घनत्व अधिक? तो राइट आंसर होगा option B, 4 degree Celsius पर, तो ऑप्शन बी रहेगा आपका राइट आंसर। नेक्स्ट देखिएगा, वस्तु की मात्रा बदलने पर अपरिवर्तित रहेगा। क्या रहेगा? वस्तु की मात्रा बदलने पर अपरिवर्तित रहेगा, तो ऑप्शन डी घनत्व यहाँ पर आपका राइट आंसर होगा। चलिए थर्टी थ्री देखेगा, समुद्र में प्लवन करते आइसबर्ग का कितना भाग समुद्र की सतह से ऊपर रहता है? तो राइट आंसर होगा option A one by nine, option A रहेगा आपका राइट आंसर एक बटा नौ। नेक्स्ट देखिएगा थर्टी फोर, बर्फ के दो टुकड़ों को आपस में दबाने पर टुकड़े आपस में चिपक जाते हैं, इसका रीजन बताइएगा। तो राइट आंसर होगा डियर स्टूडेंट्स ऑप्शन ए, दाब अधिक होने से बर्फ का गलनांक क्या होता है? घट जाता है, ए रहेगा आपका राइट आंसर। चलिए थर्टी फाइव देखिएगा, हवाई जहाज से यात्रा करते समय पेन से स्याही निकलने लगती है, इसका क्या कारण है? तो ऑप्शन ए वायु दाब में कमी के कारण, तो ए रहेगा आपका राइट आंसर। थर्टी सिक्स देखिएगा, ऊंचाई की जगहों पर पानी हंड्रेड डिग्री सेल्सियस के नीचे के तापमान पर क्यों उबलता है? तो राइट आंसर डियर स्टूडेंट्स ऑप्शन ए, क्योंकि वायुमंडलीय दाब कम हो जाता है, ए होगा आपका राइट आंसर। नेक्स्ट है, साबुन के बुलबुले के अंदर का दाब, साबुन के बुलबुले के अंदर का दाब, तो राइट आंसर का ऑप्शन ए वायुमंडलीय दाब से अधिक होता है, ए रहेगा आपका राइट आंसर। थर्टी एट देखिएगा, वायु दाब मापी की रीडिंग में अचानक गिरावट इस बात का संकेत है कि मौसम, राइट आंसर का ऑप्शन डी तूफानी होगा, डी रहेगा आपका राइट आंसर। थर्टी नाइन देखिएगा, प्रेशर कुकर में खाना जल्दी पकता है, इसका क्या कारण है? राइट आंसर होगा ऑप्शन बी, अधिक दाब पर पानी अधिक तापक्रम पर उबलने लगता है, ए होगा, सॉरी बी होगा आपका राइट आंसर, बी रहेगा डियर स्टूडेंट्स आपका राइट आंसर। चलिए नेक्स्ट देखिएगा, नेक्स्ट है आपका हाइड्रोजन से भरा रबड़ का गुब्बारा वायु में ऊपर जाकर फट जाता है क्योंकि राइट आंसर का डी वायु दाब घट जाता है, तो डी रहेगा आपका राइट आंसर। फोर्टी वन देखिएगा, सूर्य में निरंतर ऊर्जा का सृजन किस बल के कारण होता रहता है? जो सूर्य में निरंतर ऊर्जा का सृजन होता है वो किस कारण से होता है? ऑप्शन ए नाभिकीय संलयन, ऑप्शन ए रहेगा आपका राइट आंसर। चलिए फोर्टी टू देखिएगा, चाबी भरी घड़ी में कौन सी ऊर्जा होती है? चाबी भरी घड़ी में कौन सी ऊर्जा होती है? तो बी होगा आपका राइट आंसर, स्थिर ऊर्जा होती है, बी रहेगा डियर स्टूडेंट्स राइट आंसर। 43 देखेगा, जब हम रबड़ के गद्दे वाले सीट पर बैठते हैं तो गद्दे पर लेटते हैं तो उसका आकार परिवर्तित हो जाता है, ऐसे पदार्थ में पाया जाता है, क्या पाया जाता है? बी, स्थिर ऊर्जा पाई जाती है, तो बी रहेगा आपका राइट आंसर। 44 देखेगा, निम्नलिखित में से किसमें गतिज ऊर्जा नहीं होती है? तो right answer dear students option D, खींचा हुआ धनुष, डी रहेगा आपका राइट आंसर। 45 देखेगा, जब एक चल वस्तु की गति दुगनी हो जाती है तो उसकी गतिज ऊर्जा, राइट आंसर होगा बी, चौगुनी हो जाती है, तो बी होगा आपका राइट आंसर। 46 देखिएगा, निम्नलिखित में से कौन सा नियम इस कथन को वैध ठहराता है कि द्रव का न तो सृजन किया जा सकता है और न ही विनाश? राइट आंसर होगा ऑप्शन ए, ऊर्जा संरक्षण का नियम, ए रहेगा आपका राइट आंसर। 47 देखेगा, साइकिल चलाने वाला मोड़ लेते समय क्यों झुकता है? जो साइकिल चलाने वाला होता है वो मोड़ लेते समय क्यों झुकता है, इसका क्या कारण है डियर स्टूडेंट्स? राइट आंसर का ऑप्शन बी, वह झुकता है ताकि गुरुत्व केंद्र आधार के अंदर बना रहे, वह उसे गिरने से बचाएगा, तो बी होगा आपका राइट आंसर। 48 देखेगा, दूध से क्रीम निकालने में कौन सा बल लगता है? तो राइट आंसर का डियर स्टूडेंट्स ऑप्शन ए, अपकेंद्री बल लगता है, ए होगा आपका राइट आंसर। 49 देखेगा, जब एक पत्थर को चाँद की सतह से पृथ्वी पर लाया जाता है तो क्या होता है? राइट आंसर होगा ऑप्शन बी, इसका भार बदल जाएगा परंतु द्रव्यमान नहीं बदलेगा, बी रहेगा आपका राइट आंसर। नेक्स्ट है 50 देखेगा, किससे लिफ्ट में बैठे हुए व्यक्ति को अपना भार कब अधिक मालूम पड़ता है? तो राइट आंसर होगा बी, जब लिफ्ट त्वरित गति से ऊपर जा रही हो, बी रहेगा आपका राइट आंसर। 51 देखेगा डियर स्टूडेंट्स, अगर आपने अभी तक वीडियो को लाइक और शेयर नहीं किया तो प्लीज लाइक और शेयर कीजिएगा, और न्यू स्टूडेंट हो तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल आइकन को जरूर प्रेस कर लीजिएगा। 51 देखिएगा, एक लिफ्ट में किसी व्यक्ति का प्रत्यक्ष भार वास्तविक भार से कम होता है जब लिफ्ट जा रही हो। राइट आंसर होगा बी, त्वरण के साथ नीचे, तो बी रहेगा आपका राइट आंसर। चलिए 52 देखेगा, पृथ्वी के गुरुत्वाकर्षण का कितना भाग चंद्रमा के गुरुत्वाकर्षण के सबसे नजदीक है? तो राइट आंसर होगा option C, one by six, option C रहेगा आपका राइट आंसर, एक बटा छह। नेक्स्ट है लोलक की कालावधि, तो राइट आंसर होगा यहाँ पर आपका ऑप्शन बी, लंबाई के ऊपर निर्भर करता है, बी होगा आपका राइट आंसर। 54 देखिएगा, लोलक घड़ियां होती हैं जो वो गर्मियों में क्यों सुस्त हो जाती है? जो लोलक घड़ियां होती है गर्मियों में सुस्त पड़ जाती है, इसका क्या कारण है डियर स्टूडेंट्स? राइट आंसर होगा ऑप्शन सी, लोलक की लंबाई बढ़ जाती है जिससे इकाई दोलन में लगा हुआ समय बढ़ जाता है, तो सी होगा आपका राइट आंसर। चलिए 55 देखिएगा, पार्श्व विकृति तथा अनुदैर्ध्य विकृति के अनुपात को क्या कहते हैं? राइट आंसर रहेगा डियर स्टूडेंट्स ऑप्शन ए पवासो अनुपात कहते हैं, तो ए होगा आपका राइट आंसर। 56 देखिएगा, वर्षा की बूंदें गोलाकार होती है, जो वर्षा की बूंदें होती है वो गोलाकार क्यों होती है? राइट आंसर होगा ऑप्शन ए सतही तनाव के कारण वर्षा की जो बूंदें होती है वो गोलाकार होती है, ए रहेगा आपका राइट आंसर। 57 देखिएगा, तेल दीप की बत्ती में तेल डैश डैश के कारण ऊपर उठता है, किसके कारण ऊपर उठता है तेल दीप की बत्ती में तेल? राइट आंसर होगा ऑप्शन बी केशिका क्रिया, ऑप्शन बी रहेगा आपका राइट आंसर। 58 देखेगा, सयंता की इकाई है, क्या है सयंता की इकाई? राइट आंसर होगा ऑप्शन ए पवाइज यहाँ पर आपका राइट आंसर होगा। 59 देखेगा, उत्प्लावकता से संबंधित वैज्ञानिक है, तो राइट आंसर होगा option A Archimedes, option A रहेगा आपका राइट आंसर। 60 देखेगा, महान वैज्ञानिक आर्किमिडीज संबंधित थे, किससे संबंधित थे, कौन से कंट्री से संबंधित थे? राइट आंसर रहेगा ऑप्शन डी ग्रीस से, डी रहेगा आपका राइट आंसर। चलिए 61 देखिएगा, ध्वनि तरंगों की प्रकृति होती है, कैसी होती है ध्वनि तरंगों की प्रकृति? राइट आंसर होगा ऑप्शन बी अनुदैर्ध्य होगा आपका राइट आंसर। 62 देखिएगा, अपने उड़ान पथ में अवरोधकों की पहचान के लिए चमगादड़ निम्नलिखित तरंगों में से कौन सी एक तरंग का उपयोग करते हैं? तो ऑप्शन सी पराश्रव तरंगे, सी रहेगा आपका राइट आंसर। 63 है, पराश्रव वे ध्वनियां हैं जिनकी आवृत्ति होती है, ऑप्शन ए, ऑप्शन ए होगा आपका राइट आंसर, जिनकी आवृत्ति बीस हजार एच जेड से अधिक होती है, ए रहेगा आपका राइट आंसर। नेक्स्ट है, नेक्स्ट देखिएगा, ध्वनि तरंगे है, ध्वनि तरंगे है, तो राइट आंसर होगा ऑप्शन ए लंबवत, जो ध्वनि तरंगे होती है वो लंबवत होती है, ए रहेगा आपका राइट आंसर। 65 देखिएगा, 65 क्वेश्चन डियर स्टूडेंट्स यहाँ पर आपके लिए, श्रव परिसर में ध्वनि तरंगों की आवृत्ति क्या होती है? तो राइट आंसर रहेगा ऑप्शन ए, यहाँ पर आपका राइट आंसर रहेगा। 66 देखिएगा, ध्वनि की चाल अधिकतम होती है, निम्नलिखित में से ध्वनि की चाल किसमें अधिकतम होती है? राइट आंसर रहेगा डी इस्पात में। चलिए नेक्स्ट है 67 देखिएगा, ध्वनि में वायु में ध्वनि का वेग लगभग, वायु में ध्वनि का वेग है लगभग, राइट आंसर होगा ऑप्शन ए 332 मीटर से सेंटीमीटर, तो ए होगा आपका राइट आंसर। चलिए नेक्स्ट है 68 देखिएगा, 100 डेसिबल का शोर स्तर निम्न में से किसके संगत होगा? तो राइट आंसर होगा ऑप्शन डी, किसी मशीनी, किसी मशीन की दुकान से आने वाले शोरगुल, तो डी रहेगा आपका राइट आंसर। चलिए 69 देखिएगा, यदि सितार और बांसुरी पर एक ही स्वर बजाया जाए तो उनसे उत्पन्न ध्वनि का भेद निम्नलिखित में अंतर के कारण किया जा सकता है। तो राइट आंसर होगा ऑप्शन डी, केवल ध्वनि गुणवत्ता, तो डी रहेगा आपका राइट आंसर। नेक्स्ट देखिएगा प्यारे बच्चों, डेसिबल इकाई का प्रयोग किया जाता है। डेसिबल इकाई का प्रयोग कहाँ पर किया जाता है? ऑप्शन सी, ध्वनि की तीव्रता के लिए, तो सी रहेगा आपका राइट आंसर। 71 देखिएगा, ध्वनि तरंगे किसके कारण प्रतिध्वनि उत्पन्न करते हैं? जो ध्वनि तरंगे होती है वो किसके कारण प्रतिध्वनि तरंगे उत्पन्न करती है? तो ऑप्शन सी परावर्तन यहाँ पर होगा आपका राइट आंसर। 72 देखिएगा, सोनार अधिकांशतः प्रयोग में लाया जाता है। राइट आंसर होगा ऑप्शन डी, नो संचालकों द्वारा। जो सोनार है उसका प्रयोग अधिकतम नो संचालकों द्वारा किया जाता है। डी रहेगा आपका राइट आंसर। 73 देखिएगा, किसी ध्वनि स्रोत की आवृत्ति में होने वाले उतार चढ़ाव को क्या कहते हैं डियर स्टूडेंट्स? राइट आंसर होगा ऑप्शन बी, डोपलर प्रभाव कहते हैं, तो बी रहेगा आपका राइट आंसर। 74 देखिएगा, पास आती हुई रेलगाड़ी की सीटी की आवृत्ति या तीक्ष्णता बढ़ती जाती है, ऐसा किस परिघटना के कारण होता है? राइट आंसर होगा ऑप्शन बी, डोपलर प्रभाव के कारण होता है, तो बी रहेगा आपका राइट आंसर। 75 देखिएगा, केल्विन मान से मानव शरीर का सामान्य तापमान है। केल्विन मान से जो मानव शरीर का सामान्य तापमान है वो कितना है? ऑप्शन डी 310 है, 310 है, डी रहेगा आपका राइट आंसर। चलिए 76 देखिएगा, कितना तापमान होने पर पाठ्यांक सेल्सियस और फ़ारेनहाइट तापमापियों में एक ही होंगे? तो राइट आंसर होगा option A minus forty degree, option A रहेगा आपका राइट आंसर। नेक्स्ट है 77 देखिएगा, न्यूनतम संभव ताप है, तो राइट आंसर होगा option A two hundred seventy three degree Celsius, तो ए रहेगा आपका राइट आंसर। चलिए 78 देखिएगा, किसी मनुष्य के शरीर का सामान्य तापक्रम होता है, किसी मनुष्य के शरीर का जो सामान्य तापक्रम होता है वो कितना होता है dear students? Option A 98 degree Fahrenheit, option A रहेगा आपका राइट आंसर। चलिए 79 देखिएगा, एक स्वस्थ मनुष्य के शरीर का ताप होता है कितना होता है? Option A 37 degree Celsius, A रहेगा आपका राइट आंसर। चलिए नेक्स्ट है, ठंड के दिनों में लोहे के गुटके और लकड़ी के गुटके को प्रातःकाल में छुए तो लोहे का गुटका ज्यादा ठंडा लगता है, इसका क्या कारण है? राइट आंसर होगा बी, लकड़ी की तुलना में लोहा उष्मा का क्या होता है? अच्छा चालक होता है, तो बी होगा आपका राइट आंसर। नेक्स्ट है 81 देखिएगा, आणविक संचलन के द्वारा उष्मा का संचरण क्या कहलाता है? तो right answer dear students option B संवहन यहाँ पर आपका क्या होगा?
राइट आंसर होगा। 82 देखिएगा, निम्नलिखित द्रवों में से कौन सा उष्मा का बहुत अच्छा चालक है? तो राइट आंसर होगा ऑप्शन ए पारा यहाँ पर आपका राइट आंसर होगा। नेक्स्ट है डियर स्टूडेंट्स, ग्रीष्म काल में हमें सफेद वस्त्र धारण करने के लिए सलाह दी जाती है, राय दी जाती है, इसका क्या कारण है? इसका कारण है डियर स्टूडेंट्स ऑप्शन सी, सफेद वस्त्र ताप का कम अवशोषण करते हैं, तो और सफेद वस्त्रों में हमें गर्मी भी कम लगती है, तो सी होगा आपका राइट आंसर। नेक्स्ट है देखिएगा, तेज हवा वाली रात्रि में रात में ओस नहीं बनती, इसका क्या कारण है? तो ऑप्शन ए वाष्पीकरण की दर तेज होती है, तो ए रहेगा आपका राइट आंसर। नेक्स्ट है डियर स्टूडेंट्स, ठोस कपूर से कपूर वाष्प बनाने की प्रक्रिया को क्या कहते हैं? तो ऑप्शन डी ऊर्ध्वपातन कहते हैं, तो डी रहेगा आपका राइट आंसर। नेक्स्ट है, मनुष्य आर्द्रता से परेशानी महसूस करता है, इसका निम्न में से उपयुक्त कारण क्या है? राइट आंसर का ऑप्शन सी पसीना, पसीना का आर्द्रता के कारण वाष्पित नहीं होना, तो सी रहेगा आपका राइट आंसर। 87 देखिएगा, किसी द्रव का उसके क्वथनांक से पूरा उसके वाष्प में बदलने की प्रक्रिया को क्या कहते हैं? ऑप्शन ए वाष्पीकरण कहते हैं, तो ए रहेगा आपका राइट आंसर। 88 देखिएगा, पहाड़ों पर पानी निम्नलिखित तापमान पर उबलने लगता है। जो पहाड़ होते हैं उन पर पानी निम्नलिखित तापमान पर उबलने लगता है, तो राइट आंसर होगा आपका ऑप्शन ए 100 डिग्री सेल्सियस से कम पर, तो ए होगा आपका राइट आंसर। चलिए 89 देखिएगा, भाप से हाथ अधिक जलता है अपेक्षाकृत उबलते जल से, क्योंकि राइट आंसर होगा ऑप्शन ए भाप में गुप्त उष्मा होती है, ए रहेगा आपका राइट आंसर। नेक्स्ट देखिएगा, उष्मागतिकी का प्रथम नियम किस अवधारणा की पुष्टि करता है? राइट आंसर होगा ऑप्शन ए ऊर्जा संरक्षण, ए रहेगा आपका राइट आंसर। नेक्स्ट है, प्रकाश तरंग किस प्रकार की तरंग है? जो प्रकाश तरंग है वो किस प्रकार की तरंग है? ऑप्शन ए अनुप्रस्थ तरंग, ए रहेगा आपका राइट आंसर। 92 देखिएगा, प्रकाश विकिरण की प्रकृति होती है, जो प्रकाश विकिरण की प्रकृति कैसी होती है? राइट आंसर को ऑप्शन सी तरंग एवं कण दोनों के समान, तो सी रहेगा आपका राइट आंसर। 93 देखिएगा, माध्यम के तापमान में वृद्धि के साथ प्रकाश की गति क्या होती है? राइट आंसर होगा ऑप्शन ए बढ़ती है। 94 देखिएगा, प्रकाश की गति, प्रकाश की गति, तो राइट आंसर होगा option C three multiply ten power eight M by S, option C रहेगा आपका राइट आंसर। चलिए नेक्स्ट है, सूर्य ग्रहण होता है जब, सूर्य ग्रहण कब होता है? राइट आंसर होगा ऑप्शन ए, चंद्रमा सूर्य और पृथ्वी के बीच आ जाता है तब क्या होता है? जो सूर्य ग्रहण होता है, ए होगा आपका राइट आंसर। याद रखिएगा सूर्य ग्रहण कब होता है? चंद्रमा सूर्य और पृथ्वी के जब बीच में आ जाता है तो क्या होता है? सूर्य ग्रहण होता है, तो ए होगा आपका राइट आंसर। नेक्स्ट है, चंद्र ग्रहण घटित होता है, कब होता है चंद्र ग्रहण घटित? राइट आंसर होगा ऑप्शन बी, पूर्णिमा के दिन। चंद्र ग्रहण कब घटित होता है? पूर्णिमा के दिन घटित होता है, तो बी होगा आपका राइट आंसर। 97 देखिएगा, उचित रीति से कटे हीरे की असाधारण चमक का आधारभूत कारण यह है कि राइट आंसर होगा ऑप्शन बी, उसका अति उच्च अपवर्तन सूचांक होता है, तो बी रहेगा आपका राइट आंसर। चलिए 98 देखिएगा, जब एक कॉम्पैक्ट डिस्क यानी सीडी सूर्य के प्रकाश में देखी जाती है तो इंद्रधनुष के समान रंग दिखाई देते हैं, इसकी व्याख्या की जा सकती है। राइट आंसर होगा ऑप्शन ए, परावर्तन एवं अपवर्तन की परिघटना के आधार पर, तो ए रहेगा आपका राइट आंसर। चलिए 99 देखिएगा, किसी गुण धर्म के कारण पानी से भरे बर्तन में डुबोई गई छड़ी मुड़ी हुई प्रतीत होती है, तो राइट आंसर होगा ऑप्शन सी, अपवर्तन, तो सी रहेगा डियर स्टूडेंट्स यहाँ पर आपका राइट आंसर। चलिए आज का आपका लास्ट क्वेश्चन देखिएगा, पूर्ण आंतरिक परावर्तन होता है जब प्रकाश जाता है, कहाँ पर जाता है? राइट आंसर होगा ऑप्शन ए, हीरे से कांच में जाता है, तो ए होगा आपका राइट आंसर। तो डियर स्टूडेंट्स ये थे आज के आपके साइंस के टॉप हंड्रेड क्वेश्चन जो बार बार आपसे एग्जाम में पूछे जा रहे हैं। तो डियर स्टूडेंट्स अगर आपको वीडियो पसंद आई है तो प्लीज इसको लाइक और शेयर जरूर कीजिएगा। तो चलिए डियर स्टूडेंट्स मिलते हैं अपनी नेक्स्ट वीडियो में कुछ और महत्वपूर्ण क्वेश्चनों के साथ। तब तक मेरे प्यारे बच्चों सभी को जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।